Good morning friends, I am advocate Amit Kumar Gupta. मैं अपने Income Tax के केसेस की सीरीज़ में आज जो मैं मैटर आप लोगों के सामने डिस्कस करने जा रहा हूँ, वो कई बार हम प्रोफेशनल्स को उसकी वजह से काफ़ी परेशानी को झेलना पड़ता है। जब कभी भी हमारे असेसीज़ के यहाँ सर्च होती है तो कई बार ऐसा होता है कि जब हम असेसी के यहाँ पे अपना काम कर रहे होते हैं तो हमारे लैपटॉप वगैरह भी वहाँ पे होते हैं और डिपार्टमेंट उस सर्च में हमारे लैपटॉप भी जो है वो अपने पास ले जाता है। तो डिपार्टमेंट जो है जब हम अपना लैपटॉप या अपने पेपर्स उनसे मांगते हैं तो डिपार्टमेंट जो है वो उनको हमें वापसी नहीं करता और हमको डिले टैक्टिस के थ्रू ये कहता रहता है कि भाई अभी डिपार्टमेंट की जो इन्वेस्टिगेशन चल रही है वो अपनी रिपोर्ट बना रहे हैं और हमको अपने डॉक्यूमेंट्स या अपना लैपटॉप नहीं मिल पाता। ऐसा ही एक मैटर जो है वो हाई कोर्ट के writ petition के माध्यम से आया। केस का नाम है S.R. BATLIBOI AND CO versus Department of Income Tax investigation 2009। ये मैटर 315 ITR page number 137 पे रिपोर्ट हुआ। इस केस के फैक्ट्स इस तरीके से हैं। S.R. BATLIBOI जो है अपने क्लाइंट के यहाँ ऑडिट कर रहे थे और वहाँ पे सर्च हुई तो ऑडिटर का लैपटॉप भी जो है वो डिपार्टमेंट वाले ले गए। जिन तीन क्लाइंट्स के यहाँ सर्च हुई थी उन तीन क्लाइंट्स की इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट ने ऑडिटर से ले ली, उस लैपटॉप से भी ले ली, लेकिन उसके बाद भी जो है वो ऑडिटर के काफ़ी रिक्वेस्ट करने के बाद डिपार्टमेंट ने ऑडिटर का लैपटॉप जो है वो ऑडिटर को वापसी नहीं किया। ऑडिटर के पास कोई रास्ता नहीं बचा, इसलिए ऑडिटर ने हाई कोर्ट के यहाँ writ petition दायर करी कि साहब हमारा ये जो लैपटॉप है वो डिपार्टमेंट ले गया और ये हम अपनी सारी इन्फॉर्मेशन दे चुके हैं डिपार्टमेंट को, और हमारे यहाँ क्योंकि सर्च भी नहीं हुई थी तो इसलिए जो है हमारा ये लैपटॉप वापसी किया जाना चाहिए, क्योंकि इस लैपटॉप के अंदर हमारे कुछ और क्लाइंट्स का डाटा भी है और क्लाइंट कॉन्फिडेंशियलिटी की क्लॉज के माध्यम से भी ये इन्फॉर्मेशन किसी और के साथ साझा नहीं की जा सकती। हाई कोर्ट ने ऑडिटर की writ petition को बड़े ध्यान से देखा और अपना फैसला दिया और ये कहा कि डिपार्टमेंट के पास सर्च एंड सीज़र के दौरान बहुत वाइड पावर्स होती हैं, लेकिन उन वाइड पावर्स का मतलब ये नहीं होता कि डिपार्टमेंट अपनी मर्यादा में रह करके काम ना करे या अपनी मर्यादा का उल्लंघन करे। जिस पार्टी के यहाँ सर्च हुई है उस पार्टी के लिए डिपार्टमेंट की पूरी वाइड पावर्स होती हैं और वो सारी इन्फॉर्मेशन निकालने के लिए auditor का लैपटॉप भी रख सकता है और वो इंफॉर्मेशन निकालने के बाद डिपार्टमेंट को जो है वो auditor का लैपटॉप जो है या मोबाइल या कोई और डॉक्यूमेंट्स हैं वो वापसी करने हैं। क्योंकि auditor के यहाँ सर्च नहीं हुई थी और auditor ने पूरा डिपार्टमेंट के साथ कोऑपरेट किया था उन तीन क्लाइंट्स की इंफॉर्मेशन देने के लिए, तो अब डिपार्टमेंट के पास कोई कारण नहीं बच जाता कि डिपार्टमेंट जो है वो assessee का लैप auditor का लैपटॉप अपने पास रखे। इसीलिए Delhi हाई कोर्ट ने ये डिसीज़न दिया और डिपार्टमेंट को ये निर्देश दिया कि auditor का लैपटॉप जो है उसको वापसी किया जाए, क्योंकि इस लैपटॉप के अंदर बाकी क्लाइंट्स की इंफॉर्मेशन भी है जो कि auditor को अपना काम पूरा करने के लिए ज़रूरी है। और इस इंफॉर्मेशन का बाकी तीन companies जिनके यहाँ सर्च हुई थी उससे अब कोई लेना देना नहीं है। और हाई कोर्ट ने ये बात कही कि यदि इसके उलट कोई व्यू लिया जाएगा, उलट व्यू लेने का मतलब कि यदि डिपार्टमेंट ये लैपटॉप अपने पास एक अनलिमिटेड टाइम तक के लिए या एक लंबे समय तक के लिए रखेगा तो इससे एक बड़ा ही गलत मैसेज जाएगा और it will be abuse of the search and seizure powers by the department which can not be allowed in any circumstances. So in this case uh, the High Court gave a very balanced decision and a very much awaited uh, uh, decision in which the High Court categorically denied the action of the department uh, to keep the laptop of the auditor uh, for a long period of time and uh, for no meaning and for no use uh, by the department, because the auditor has supplied all the information relating to all the three parties on which the search was made uh, by the department. So this case is a milestone case as far as the auditors and professionals are concerned, whose uh, laptops, mobiles and other uh, files are uh, taken away by the department for no use, and they are being harassed by not uh, providing them their copies or not providing the original uh, copies. और डिपार्टमेंट जो है वो अपने पास उन चीज़ों को रखे रखता है, काफ़ी अर्जी लगाने के बाद भी, एप्लीकेशन लगाने के बाद भी उनको वापसी नहीं करता। तो इस डिसीज़न से डिपार्टमेंट को एक क्लियर मैसेज जाता है कि आप आ, की पावर्स में ये नहीं आता कि आप टैक्स प्रोफेशनल्स का हरेसमेंट करें इस तरीके से, और उनके जो भी उनके काम करने की एसेसरीज़ हैं, हथियार हैं, laptops हो गया, मोबाइल्स हो गया, या जो डॉक्यूमेंट्स हैं जो कि सर्च पार्टी से रिलेटेड नहीं है, वो आप अपने पास नहीं रख सकते और आपको वो उसको auditor को या टैक्स कंसल्टेंट्स को वापसी करना ही पड़ेगा। Friends, once again I am repeating the name of the case. The name of the case is S.R. BATLIBOI AND CO versus Department of Income Tax Investigation 2009। ये मैटर 315 ITR page number 137 पे रिपोर्ट हुआ।
Friends, I hope that uh, this case will help the tax professionals uh, in the cases when their laptops, mobiles and other documents are seized by the department for no use and the department adopts a delay tactics in not giving uh, these laptops to the uh, auditors. Thank you friends.